Welcome to the Stylish Coder. उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। आज का हमारे पास क्वेश्चन है इम्प्लीमेंट Trie, एक LeetCode का मीडियम लेवल का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में फर्स्ट में इन्होंने हमको Trie की डेफिनेशन दे रखी है। Trie होता क्या है? Trie एक Trie डेटा स्ट्रक्चर है जिसका हम यूज़ करते हैं लाइक String टाइप की वैल्यूज़ को अपन स्टोर कराने के लिए, रिट्रीव करने के लिए इन फॉर्म ऑफ की। ठीक है, तो ये इसकी डेफिनेशन थी। और इसके जो यूजेस होते हैं, लाइक इसका यूज़ होता है auto complete and spelling checking में। ठीक है, तो ये तो रही Trie की डेफिनेशन। अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन में हमको करना क्या है, इसमें आपको एक इम्प्लीमेंटेड Trie क्लास मिलेगी जिसके अंदर एक Trie कंस्ट्रक्टर होगा जिसके अंदर आपको Trie ऑब्जेक्ट को डिफाइन करना होगा। ठीक है, फिर इसके बाद होगा हमारे पास एक इंसर्ट जिसके अंदर हमको वर्ड्स को इंसर्ट करवाना होगा हमारे Trie के अंदर, Trie Trie के अंदर। फिर एक फंक्शन होगा सर्च करके जिसके अंदर हमको सर्च करके बताना होगा कि ये जो गिवन वर्ड है क्या ये हमारे Trie के अंदर एग्जिस्ट है या नहीं। अगर है तो ट्रू, अदरवाइज रिटर्न कर देना है फॉल्स। तीसरा फंक्शन होगा स्टार्ट विथ, तो इसके अंदर अपन चेक करेंगे जो हमारे पास प्रीफिक्स गिवन होगा क्या ये प्रीफिक्स हमारे पास जो गिवन Trie है इसके अंदर मैच करता है। मैच करता है तो ओके, अदरवाइज नहीं करता तो हम रिटर्न कर देंगे फॉल्स। ठीक है, तो ये था हमारे पास हमारे क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन। अगर हम बात करते हैं Trie डेटा स्ट्रक्चर होता क्या है, तो Trie को समझने से पहले हम बात करते हैं बाइनरी सर्च Trie की। ठीक है, तो बाइनरी सर्च Trie में हमारे पास होती है एक रूट, ठीक है, जैसा हमको पता है। ठीक है, इस रूट की कोई स्पेसिफिक वैल्यू होती है जिसको अपन मान लेते हैं यहाँ पे फाइव हमारे पास रूट की स्पेसिफिक वैल्यू है। ठीक है, अगर मेरे पास इन केस मेरे पास फाइव की जगह यहाँ पे एक और एलिमेंट आता है, वो बोलता है थ्री आया, थ्री चाहता है कि उसको इंसर्ट करना है, तो हम उसको इंसर्ट किधर कराएंगे, हम चेक करते हैं कि फाइव से वो एलिमेंट छोटा है या बड़ा है। अगर छोटा है तो हम उसको डाल देते हैं लेफ्ट में, लाइक इधर डाल दिया। अब मेरे पास जो नेक्स्ट एलिमेंट आता है वो क्या आता है, वो आता है एट। ठीक है, अब मैं वापस फाइव पे चेक करूँगा ये छोटा या बड़ा। ठीक है, क्या निकलता है, ये एट हमारा निकलता है बड़ा, तो इसको हम डाल देते हैं राइट साइड में, डाल दिया। अब नेक्स्ट एलिमेंट अगर मेरे पास सेवन आता है, ठीक है, तो मैं चेक करता हूँ फाइव पे चेक किया, छोटा है बड़ा, बड़ा निकला। ठीक है, मैं एट पे गया, एट के यहाँ चेक किया, क्या है छोटा बड़ा, तो ये बोलता है छोटा है, तो मैंने इसको किधर डाल दिया, इस तरफ डाल दिया। ठीक है, तो ऐसे करके हमारा बाइनरी सर्च Trie काम करता है। अब हम बात करते हैं टायर क्या होता है, Trie क्या होता है। तो Trie भी इससे सिमिलर होता है, बट जो हमारा Trie होता है ना उसके अंदर रूट होती है। ठीक है, इस रूट के मल्टीपल चाइल्ड्स हो सकते हैं। इन केस में हमने देखा था यहाँ पे दो चाइल्ड थे, एक लेफ्ट था दूसरा राइट था, बट इस केस में हमारे पास कितने हो सकते हैं, मल्टीपल चाइल्ड्स हो सकते हैं, मल्टीपल चिल्ड्रंस हो सकते हैं इसके। ठीक है, तो ये तो हो गया, हमको पता चल गया कि जो हमारा बाइनरी Trie होता है उसमें दो होते हैं, जो टायर होता है इसके अंदर, जो Trie होता है उसके अंदर हमारे पास मल्टीपल चिल्ड्रंस होते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि इसकी वर्किंग की, लाइक ये इसमें होता क्या है। तो लाइक हमारे पास यहाँ पे एक रूट है, ठीक है, और बेसिकली हम करते क्या है, हम इसके अंदर जो जो बड़ी बड़ी स्ट्रिंग्स होती है उनको इसके अंदर अरेंज करवाते हैं, लाइक हम ईजीली उसको स्टोर कर पाएँ और ईजीली हम उसमें सर्च कर पाएँ। ठीक है, तो इसके अंदर हमारे पास क्या है, मल्टीपल नोट्स हो गई, ठीक है, मल्टीपल चिल्ड्रंस हो गए इसके अंदर, ठीक है। अपन इसको नंबरिंग देते हैं, लाइक मेरे पास ए यहाँ है, बी यहाँ पे, सी और लाइक हमारे पास X Y Z, means complete A B alphabet हो गया है हमारे पास, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या आता है कि लाइक हमारे पास यहाँ पे एक वर्ड आता है एप्पल करके, ठीक है, ये एप्पल करके वर्ड आया, ठीक है। तो इस एप्पल को हमको इसके अंदर स्टोर करवाना है, ठीक है। तो हम जाएंगे पहले किसके पास, हम जाएंगे इस रूट के पास, ठीक है। इस रूट के पास हम गए, हमने इस रूट से क्या पूछेंगे, हम इस रूट से पूछेंगे क्या तुम्हारे पास ए करके कोई चाइल्ड है, ठीक है, ए करके कोई चाइल्ड है, तो ये बोलता है हाँ मेरे पास ए करके चाइल्ड है, ठीक है। हम इस ए करके चाइल्ड पे गए, ठीक है। अब इस ए वाले चाइल्ड से हम पूछेंगे क्या तुम्हारे पास पी करके कोई चाइल्ड है, मतलब हमारे पास जब हम इस ए के पास गए तो अब हमारे लिए रूट ये बन गया है, तो इसके पास भी कितने मल्टीपल चिल्ड्रंस हो सकते हैं, ठीक है। तो इससे पूछा हमने क्या तुम्हारे पास पी है, तो ये बोलता नहीं है पी, तो यहाँ पे एक अपन एक पी को क्रिएट किया, ठीक है, कर दिया। फिर हमने एक और पी को क्रिएट किया, कर दिया। फिर हमने एल को क्रिएट किया, कर दिया। हमने ई को क्रिएट किया, कर दिया, ठीक है। तो ऐसे करके हम क्या करते हैं, हमारा जो ट्रा ट्राई डेटा स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर अपन ऐसे करके इंसर्ट करवाते हैं वैल्यू को, अपन ने करवा दिया इंसर्ट। और इन केस अब मेरे पास कौन सा वर्ड आता है, मेरे पास आया बॉय करके आया, ठीक है। हम रूट से क्या पूछेंगे, क्या रूट के पास बी है, हाँ बी है, ठीक है। अब बी के पास जाके अपन पूछेंगे क्या उसके पास ओ है, इन केस ओ नहीं है तो हम यहाँ पे क्या कर देते, क्रिएट कर देते, ओ को कर दिया। फिर ओ से पूछेंगे क्या इसके पास वाई है, नहीं है, तो वाई क्रिएट कर दिया, कर दिया। अब नेक्स्ट वर्ड आता है मेरे पास आया बी ओ ए टी करके, बोट आया। रूट से मैंने पूछा बी है, हाँ है, ठीक है। फिर इस बी से पूछा ओ है, हाँ है। अब इस ओ से ओ बी ओ के पास पहुंच गया मैं, इस ओ से पूछता हूँ क्या तुम्हारे पास ए है, तो ये बोलता नहीं है ए। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम यहाँ पे इसको एक नया चाइल्ड देते हैं जिसका नाम हो जाता है ए, और ए के साथ हम बना देते हैं टी, ठीक है। तो इस टाइप से हमारे जो ट्राई होता है उसके अंदर वैल्यूज़ इंसर्ट होती है, मीन्स कि हमारे पास एक लाइक की होती है, ठीक है, और की के साथ एक एरे हो जाता है, मतलब इसको बोल देते हैं के, ऐसे करके इसका डेटा स्ट्रक्चर का टाइप होता है। मीन्स इसको बोलते हैं कि trie is the type of the K array search tree, ठीक है। तो मीन्स हमारे पास ये तो हमारी की हो जाएगी, ठीक है, ए हमारी की हो गई, इसके पास मल्टीपल टाइप के हो जाएंगे जिसके अंदर ए बी सी डी करके एक और स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है। सिंपल वर्ड्स में ये बात की। अब इन केस में अपन बात करते हैं कि लाइक मेरे पास ये एप्पल तो आया, इन केस मेरे पास क्या होता है, एक ऐप करके आती वैल्यू, ठीक है। तो हम इस Trie, इस रूट के अंदर गए, इस रूट में हमने चेक किया ए है हमारे पास, है, ठीक है, पी है हमारे पास, और यहाँ पे भी पी है, ठीक है। तो मीन्स इतना पार्ट तो क्या हो गया मेरा, ये ऐप का हो गया, और इतना पार्ट मेरे लिए क्या हो गया, एप्पल का हो गया, ठीक है। तो इन केस अपन सिंपली देख रहे हैं यहाँ पे तो हमको पता चल रहा है ऐप है और इधर एप्पल है, ठीक है। बट हमको कोडिंग लेवल पे भी तो इसको देखना है, हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो हमारे पास जो जो हमारा Trie होता है, ठीक है, ट्राई होता है, ठीक है, इसके अंदर एक और वर्ड्स होती है, लाइक अपन उसको बोल सकते हैं कि इज़ एंड ऑफ वर्ड करके, ठीक है। मतलब क्या ये हमारे पास जो वर्ड है क्या उसका लास्ट वर्ड है क्या, तो वो अगर हमारे पास जो भी वर्ड होगा, मीन्स अगर हमारे पास ये ऐप का लास्ट वर्ड है तो हम इस जगह पे जाके इस वैल्यू को यहाँ पे क्या कर देंगे, ट्रू कर देंगे, और इन सारी पोजीशन पे अपन फॉल्स रखेंगे। लाइक मेरे पास ये एप्पल का एंड लास्ट वर्ड था तो यहाँ पे अपन इस वैल्यू को ट्रू कर देंगे। यहाँ पे वाई मेरे लिए क्या था, लास्ट वर्ड था किसका, बॉय का, तो ये वैल्यू यहाँ पे ट्रू हो जाएगी, और बोट का ये लास्ट वर्ड है तो यहाँ पे ट्रू कर देंगे, ठीक है। तो मीन्स जो मेरा स्ट्रक्चर होगा, लाइक अपन इसको एक अलग से बनाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो मीन्स जो मेरा Trie होता है, सॉरी ट्राई होता है, ठीक है, इस ट्राई का स्ट्रक्चर में क्या होगा, इसके पास होंगे हमारे पास चिल्ड्रंस होंगे, ठीक है, और इन चिल्ड्रन के, इन जो ये चिल्ड्रंस होंगे, इन चिल्ड्रंस के साथ, चिल्ड्रंस तो होंगे एक नोट के, और उसके साथ होगा क्या, ये मेरा एंड ऑफ वर्ड है, ठीक है, ये दो चीज़ें एक नोट के साथ हमारे Trie के अंदर होगी, ठीक है। तो हमने इस स्टेप में क्या सीख लिया, हमने ये सीख लिया कि हमारा Trie क्या होता है, Trie का डेट, Trie का जो स्ट्रक्चर होता है वो किस टाइप का होता है, Trie के अंदर वैल्यू इंसर्ट कैसे होती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि हमको किसी वैल्यू को सर्च करना है हमारे Trie के अंदर, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे एक रूट हो जाती है, ठीक है, इसके अंदर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ बी को, ठीक है, ये बी और ये ओ, ये वाई, ठीक है, और यहाँ पे हमारे पास था ए और यहाँ पे हमारे पास था टी, ठीक है। अब इसके अंदर हम सर्च कैसे करेंगे, मीन्स हमको इसके अंदर बॉय को ढूंढना है, ठीक है। तो हम पहले रूट के पास जाएंगे, रूट से पूछेंगे क्या तुम्हारे पास बी करके चाइल्ड है, ठीक है, तो ये बोलता है हाँ चाइल्ड है, तो मीन्स हमको बी मिल गया। अब उसके बाद हम किस पे जाएंगे, ओ पे जाएंगे, हम इस बी वाले से पूछेंगे क्या बी तुम्हारे पास ओ करके चाइल्ड है, ये बोलता है हाँ चाइल्ड है, ठीक है, तो हमको ओ भी मिल गया। अब बात आती है वाई की, हम इस ओ वाले से पूछेंगे क्या तुम्हारे पास वाई करके चाइल्ड है, तो ये बोलता है हाँ वाई करके चाइल्ड है। मीन्स हमारे पास बॉय कंप्लीट हो गया, तो it means हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे ट्रू, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या आता है, केट आता है, ठीक है, केट ढूंढना है। हम रूट के पास गए, रूट से क्या पूछा, क्या तुम्हारे पास सी करके है, तो इन केस हमारे पास सी नहीं है तो it means यहाँ से क्या होगा, हमको मिलेगा नल, और जब भी हमको नल मिलता है तो it means हमारे पास इस एरे के अंदर हमने कोई लेटर ढूंढा, इसमें यहाँ पे नल मिल गया, तो हम कह सकते हैं कि ये कैरेक्टर हमारे Trie के पास है नहीं, तो it means यहाँ से रिटर्न कर देना है फॉल्स, ठीक है, फॉल्स रिटर्न कर देना है। और एक चीज़ और हमको यहाँ ध्यान रखनी है कि लाइक अगर हम सर्च करते हैं ना किसी भी वर्ड को, ठीक है, लाइक हमारे पास जैसे अपने एप्पल का एग्जांपल देखा था, लाइक ए पी पी और एल ई करके, ठीक है, ये सब कनेक्टेड है, ठीक है। तो it means मेरे पास सर्चिंग के लिए क्या आया, ऐप आया, ठीक है, ये ऐप आया, तो इस ऐप को मैंने सर्च किया, लाइक ये यहाँ, यहाँ और ये यहाँ पे, ठीक है, मिल गया। तो it means मुझे पूरा का पूरा ऐप तो मिल गया। क्या ये मेरे पास एक हैज़ एन ए वर्ड था मेरे उसके अंदर, नहीं था। तो उस केस में हम वापस इस एंड ऑफ वर्ड को ही चेक करेंगे। मीन्स हम इस पर गए, ऐप ए पे गए, रूट से ऐप पे आए, ठीक है, फिर उसके बाद पी पे आए, ठीक है, फिर इस पी पे आए, और फिर हम इस पी वाले का चेक करेंगे क्या है यहाँ पे, ये हमारा एंड ऑफ वर्ड क्या है, ठीक है। एंड ऑफ वर्ड अगर हमारा ट्रू है तो ठीक है, अगर फॉल्स है तो हम इसको यहाँ से फॉल्स रिटर्न कर देंगे हमारी सर्च वाले टाइम पे, ठीक है।
तीसरा फंक्शन था हमारे पास स्टार्ट विथ करके, जो कि हमने सबसे पहले चेक किया। लाइक हमारे पास यहाँ पे लाइक ऐप ही आता है, ठीक है। ऐप के अगर तीन कैरेक्टर जो कैरेक्टर्स हैं जो हमको सर्च करने के लिए मिले, अगर वो मैच कर जाते हैं, ठीक है, तीनों मीन्स हमारी String खत्म हो जाती है, इसने सारे कैरेक्टर्स चेक कर लिए, तो उस केस में हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे ट्रू। उस केस में हमको एंड ऑफ वर्ड को चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो आई होप कि ये Trie आपको समझ में आ गया, सॉरी Trie नहीं ट्राई, हाँ ट्राई आपको कम्प्लीटली समझ में आ गया होगा कैसे होता क्या है, कैसे वर्क करता है, कैसे हमको इसमें सर्च करना है, कैसे इंसर्ट करवाना है, सारी चीज़ें आपको पूरी तरीके से क्लियर हो गई होगी। तो चलिए अपन इसको कर लेते हैं कोड के अंदर। तो ये आ चुके हैं हम हमारी कोडिंग स्क्रीन पे। तो यहाँ पे अपन बना लेते हैं क्लास करके, जो कि हमारे स्ट्रक्चर्स को डिफाइन करेगी, हमारी ट्राई कैसा होगा। तो यहाँ पे एक और क्लास, यहाँ पे ट्राई नोट, ठीक है। तो ये तो हमारे क्लास का नाम हो गया। हम इसके अंदर एक कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं, ट्राई नोट, ठीक है। ये कंस्ट्रक्टर होगा जो कि वैल्यू को रखेगा। क्या क्या वैल्यूज़ होगी हमारे पास, हमारे पास यहाँ पे वैल्यूज़ होगी लाइक एक तो इसके चाइल्ड करके होगा ट्राई नोट, यहाँ पे आ जाएंगे, हम इसको एरे टाइप बोलते हैं क्योंकि चिल्ड्रंस, ठीक है, ये हो गया। और एक बुलेन करके चलेगा जो कि हमको बताएगा कि क्या ये एंड ऑफ वर्ड है क्या नहीं है, एंड ऑफ वर्ड, ठीक है। अब इसको अपन इस कंस्ट्रक्टर में कर लेते हैं डिफाइन, ठीक है। चिल्ड्रंस हमारे हो जाएंगे children equal to new trie, इसमें स्पेलिंग का भी बहुत ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि एक अजीब सी स्पेलिंग है इसकी, ट्राई नोट, ठीक है। अब बुलेन को अपन is end of word को यहाँ पे अपन कर देते हैं फॉल्स, जी कर दिया फॉल्स, ठीक है। तो ये तो बन गया हमारा स्ट्रक्चर, जिस स्ट्रक्चर को अपन यहाँ पे फॉलो करेंगे। लाइक अपन डिफरेंट क्लास यूज़ कर रहे हैं तो इसको यहाँ पे अपन कर देते हैं पब्लिक, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा एक इसका स्ट्रक्चर। अब चलते हैं अपन अपने इस कोड के अंदर। तो यहाँ पे अपन एक डिफ़ॉल्ट बना लेते हैं, एक ट्रायल नोट, और इसको अपन बोल देंगे रूट, ठीक है। अब इस रूट को अपन यहाँ पे डिफ कर लेते हैं इसके कंस्ट्रक्टर में डिफाइन। तो root is equal to new T R I N O T note, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया कि हमने एक रूट बना ली जो कि हमारे लिए वर्क करेगी। अब चलते कि हमको क्या करवाना है, हमको इसके अंदर करवाना होगा इंसर्ट, ठीक है। फर्स्ट में अपन वैल्यू को करवाएंगे इंसर्ट, तो हम इस यहाँ पे आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपन रिकॉल करते हैं, हमारी रूट का एक इंस्टेंस बना लेते हैं, तो like T R I note, आर इक्वल टू हो जाएगी हमारी रूट, ठीक है, ये रूट हो गई। अब इसके अंदर हमको क्या करना है, हमको चेक करना है कि जो हमारे पास String है अगर उसके अंदर वो मतलब उसके चाइल्ड के पास वो की है या नहीं, अगर नहीं है तो हमको क्रिएट करनी है, ठीक है। तो फॉर लूप लगाया, ठीक है, कैरेक्टर ले लेंगे अपन सी से, कहाँ से आएगा वो जो हमारे पास वर्ड है, ठीक है, वर्ड को अपन करते हैं कैरेक्टर एरे में, ठीक है, ये तो हो गया। अब इसके अंदर अपन को चेक करना है क्या, इफ़ जो मेरी आर है, आर क्या है, रूट है, रूट का जो चिल्ड्रन है, ठीक है, चिल्ड्रन क्या है हमारा एरे है, तो इसमें इंडेक्सेशन चलेगा। तो मीन्स जो मेरे पास यहाँ पे सी आया, सी में से अगर मैं ए को माइनस कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, लाइक मैंने यहाँ पे इसको सही से डिफाइन नहीं किया था फर्स्ट वाले फंक्शन में, तो यहाँ पे आएगा ट्वेंटी सिक्स, बाद में एरर देगा ये कभी, तो ठीक है। तो यहाँ पे अपन ने कर लिया कि मेरे पास जो आर डॉट चिल्ड्रन है, ठीक है, उस इंडेक्स की जो वैल्यू है वो इक्वल टू इक्वल टू क्या नहीं होनी चाहिए, नल नहीं होनी चाहिए। नल है तो इट मीन्स वो पोजीशन खाली है और मुझे इंसर्ट करवाना है, तो मीन्स मैं उस जगह पे क्या कर दूंगा, मैं उस जगह पे उस वैल्यू को ऐड कर दूंगा। मीन्स एक Trie नोड बना दूंगा R dot children C minus A equal to new trie node, ठीक है, ये हो गया। अब मुझे वैल्यू इंसर्ट करवानी तो मैं उसको बाहर जाके करवा देता हूँ, लाइक मैं इसी को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ जाके इसको ऐड करना है, ठीक है, ये ऐड हो गया। इसकी वैल्यू क्या होगी हमारे पास, आ, नहीं नहीं यहाँ पे वैल्यू नहीं आएगी, यहाँ पे अपन ने यहाँ पे एक नई Trie नोड बना दी, ठीक है, वो बन गई। अब यहाँ पे अपने को क्या करना है, एक स्टेप आगे जाना है, ठीक है, तो आर इजी आर डॉट हो जाएगा हमारा चिल्ड्रन, ठीक है, ये हो गया चिल्ड्रन। मीन्स हमको जो फर्स्ट में एप्पल मिलता है तो हमने पहले क्या किया, हमारे पास एक सिंगल नोड थी, उसमें ए आया, ठीक है, हमने उसको ए को ऐड किया, ठीक है। अगर ए नहीं था तो यहाँ से क्या होगा कि उसके अंदर एक ए ऐड हो जाएगा, ठीक है, ए ऐड हो गया। अब इन केस हमारे पास ऑलरेडी ए था तो हम क्या कर देंगे, यहाँ से ए वाले पे चले जाएंगे। मीन्स अब नेक्स्ट टाइम पे मेरी रूट क्या हो गई, वो ए हो गया। अब ए के रिस्पेक्ट में हम देखेंगे क्या पी है, ठीक है, पी है तो ओके, नहीं है तो हम वापस पी को क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास क्या होगा, एक नेक्स्ट स्टेप के अंदर जाएगा, ठीक है, कौन से चाइल्ड पे जाना उसका इंडेक्सेशन देना पड़ेगा सी माइनस ए करके, ठीक है। और इन द लास्ट जब हमारा वर्ड जो हमारे कैरेक्टर है वो ख़त्म होगा, मीन्स जो हमारी रूट होगी वो उसके एंड पे होगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे कर देंगे R is end of word, means कि मेरा ये लास्ट वर्ड है तो यहाँ पे अपन इसको कर देंगे ट्रू, ठीक है। तो मीन्स मेरा जो भी कोई वर्ड आएगा वो इस फंक्शन से इंसर्ट हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं कि इसके अंदर हमको क्या करना है, सर्च करना है, ठीक है। तो सर्च के अंदर अपन वापस एक और बना लेते हैं रेफरेंस के लिए, T R I node R equal to root, ठीक है। एक फॉर लूप लगाओ इसके अंदर, अगेन वापस कैरेक्टर सी कहाँ से आएगा ये हमारे पास, जो हमारे पास गिवन वर्ड है इसको अपन कैरेक्टर एरे के अंदर करेंगे, ठीक है, हमारा कैरेक्टर एरे में कन्वर्ट हो गया। अब इसके बाद हम चेक करेंगे क्या इफ़ जो मेरी आर है, ठीक है, आर का जो चिल्ड्रन है, ठीक है, चिल्ड्रन सी माइनस ए, अगर वो इक्वल टू इक्वल टू क्या हो जाता है, वो equal to equal to null होता है, इट मीन्स वो कैरेक्टर मेरे Trie के अंदर एग्जिस्ट नहीं करता है। तो इट मीन्स मैं कह सकता हूँ कि मेरे पास जो सर्च करने के लिए वर्ड दिया आपने वो मेरे पास है नहीं, तो यहाँ से मैं रिटर्न करवा देता हूँ फॉल्स, ठीक है, करवा दिया फॉल्स। और इन केस वो वर्ड मेरे Trie के अंदर एग्जिस्ट करता है तो मुझे क्या करना है, उसके चाइल्ड के पास जाना है। तो मैं यहाँ से कर दूंगा R equal to R dot children और यहाँ पे भेज दूंगा सी और ए को, ठीक है। तो मेरा यहाँ पे क्या होगा, वो नेक्स्ट स्टेप पे जंप कर जाएगा, ठीक है। और इन द लास्ट जो भी होगा, मीन्स जो मेरा चिल्ड्रन है वो लास्ट पे पहुंचा है, लाइक अपन ने जैसा डिस्कस किया था एंड पे होगा तो उसका जो इज एंड ऑफ वर्ड होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ पे ट्रू, ठीक है। ट्रू और फॉल्स होगा उस हिसाब से रिटर्न करना है। तो अपन यहाँ से कर देंगे return R dot is end of word, ठीक है। जो भी उसका एंड ऑफ वर्ड होगा उसको अपन यहाँ से रिटर्न कर देंगे। अब बात करते हैं अपन प्रीफिक्स की। तो प्रीफिक्स भी हमारा एग्जैक्टली सेम होगा लाइक जैसा अपन ने सर्च में करा है, तो अपन इसी कोड को कॉपी कर देते हैं यहाँ से, ठीक है। और प्रीफिक्स के अंदर हमको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि मीन्स हम इसके अंदर एंड ऑफ वर्ड नहीं देख रहे, हम इसके अंदर सिर्फ स्टार्टिंग का जो हमको प्रीफिक्स दिया अगर वो मैच कर रही है तो उस केस में ही करना है। तो हमको यहाँ से आर इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं, हम यहाँ से डायरेक्ट कर सकते हैं रिटर्न ट्रू, ठीक है। ये हो जाएगा रिटर्न ट्रू। और यहाँ पे प्रीफिक्स है और वहाँ पे वर्ड था तो इसको भी चेंज करना है। तो ये हो गया हमारा सही। अब कर लेते हैं इसको रन। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट टेस्ट केस रन हो चुका है, कर देते हैं इसको सबमिट। तो हमारा कोड भी सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है डे 76 का। तो चलिए बात कर लेते हैं इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की, जो कि क्या होगी। तो मीन्स हमने यहाँ पे तो फर्स्ट में एक स्ट्रक्चर बनाया है, ठीक है। यहाँ पे तो हमारा जो स्ट्रक्चर क्लास है वो लिखी हमने यहाँ पे। उसके बाद हम जाते हैं यहाँ पे हमने कंस्ट्रक्टर को ड्रॉ किया, ठीक है, जो उसका इंस्टेंस लेगा। उसके बाद हम आते हैं insert and search and start first पे, ठीक है। तो इंसर्ट होने में उसको टाइम कितना लगेगा, ठीक है। तो अगर हम टाइम की बात करते हैं, जो हमारा स्ट्रक्चर था लाइक हमको एप्पल को करवाना है, ठीक है, हमारे पास एक रूट होती, ठीक है। इस रूट के बाद हम जाते थे ए पे गए, ठीक है, ए के बाद हम जाएंगे पी पे, ठीक है। ऐसे करके हमको कहाँ तक जाना है, जहाँ तक वो लास्ट होगा। मीन्स हम कितनी पोजीशंस को देखेंगे इसके अंदर जो हमारे पास वर्ड है, ठीक है, इस वर्ड की जो लेंथ होगी, मीन्स हम क्या बोलेंगे उसको यहाँ पे बोलते हैं के करके बोलते हैं, मतलब की कितनी है, ठीक है। तो इसमें जो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो होगी हमारी यहाँ पे ओ के, ठीक है। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगा वो भी होगा हमारे पास ओ के, मतलब जो लेंथ ऑफ वर्ड है, ठीक है, आपको लेंथ ऑफ वर्ड को अगर एन से रिप्रेजेंट करना है तो ठीक है, अगर आपको के से रिप्रेजेंट करना है ठीक है। मीन्स यहाँ पे जो time complexity and space complexity होगी वो होगी हमारी ओ के, बोल रहा हूँ मैं इसमें के बोल रहा हूँ, के क्यों बोल रहा हूँ, जो मेरे पास वर्ड्स आए उनकी लेंथ को मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। अब नीचे फंक्शन में चलते हैं हमारे पास सर्च, ठीक है। तो फर्स्ट हमको यहाँ पे वापस अगेन सर्च कर रहे थे, लाइक हमने पहले रूट पे आया, फिर रूट से हमने एप्पल को देखा, ए को देखा, फिर पी को देखा, फिर ऐसे ऐसे करके चलते गए कहाँ तक, जो हमारे पास इस वर्ड की लेंथ होगी। मीन्स यहाँ पे भी अगेन हमारी जो स्पेस सॉरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगा वो कितनी होगी, ओ के होगी, ठीक है। और अगर हम स्पेस की बात करते हैं तो हमने यहाँ पे कोई एडिशनल स्पेस का तो यूज़ किया नहीं, तो इट मीन्स यहाँ पे जो स्पेस होगा वो हमारा क्या होगा, कांस्टेंट होगा, मीन्स ओ वन होगा, ठीक है, हो गया ओ वन। अब चलते हैं अपन इसके नीचे देखते हैं, नीचे वाले फंक्शन की क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी। मीन्स हमने यहाँ पे सर्च किया लाइक सिमिलर टू ऊपर वाले से, ठीक है। तो इसके अंदर भी जो हमारे पास यहाँ पे प्रीफिक्स गिवन होगी, ठीक है, इस प्रीफिक्स की जो लेंथ होगी उतनी हमारी क्या हो जाएगी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी, ठीक है। लाइक अपन इसको बोल देते हैं ओ के, के मतलब की, और अगर हम अपन स्पेस की बात करते हैं तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी इसकी, ओ वन, ठीक है। तो ये होगी इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी। और ये था गाइस हमारा आज का वीडियो। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आपका कोई डाउट हो तो उसको कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं ट्राई करूँगा उसको सॉल्व करने के लिए। और अपने दोस्तों के साथ ऐसी वीडियो को शेयर करो। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।